दुनिया भर में Corona तेज़ी से फैल रहा है और इंडिया में Corona की सेकेंड वेव ने सारे ही रिकॉर्ड तोड़ दिए। Corona वायरस से बचने के लिए डॉक्टर रात दिन कोशिश कर रहे हैं। कई देश अपने हिसाब से अलग अलग ट्रीटमेंट भी प्रयोग कर रहे हैं, सिर्फ इसलिए ताकि लोगों की जान बच सके। उन्हीं में से एक है plasma therapy. आपने सुना होगा जो भी पेशेंट Corona से ठीक हो जाते हैं उन्हें प्लाज्मा डोनेट के लिए कहा जाता है। आखिर ये प्लाज्मा है क्या, कैसे इसे डोनेट किया जाता है और कौन इसे डोनेट कर सकता है? तो आइए जानते हैं प्लाज्मा होता क्या है। प्लाज्मा खून में मौजूद तरल पदार्थ होता है, इसका रंग पीला होता है। प्लाज्मा की ही मदद से आपके शरीर में सेल्स और प्रोटीन शरीर के अलग अलग जगह पहुंचते हैं। प्लाज्मा शरीर में बावन से बासठ प्रतिशत तक होता है और रेड ब्लड सेल अड़तीस से अड़तालीस प्रतिशत तक। अब हम जानते हैं plasma therapy क्या होती है। जो पेशेंट Corona से ठीक हो जाते हैं उनकी बॉडी से खून निकालकर प्लाज्मा को अलग किया जाता है। Corona से ठीक हुए पेशेंट के ब्लड में एंटीबॉडीज़ होती है और ये एंटीबॉडीज़ एंटीजन से लड़ने में मदद करती है। इसे Corona पेशेंट की बॉडी में इंजेक्ट किया जाता है। डॉक्टर कहते हैं कि एक इंसान के प्लाज्मा से दो Corona पेशेंट का इलाज किया जा सकता है। अब हम जानते हैं प्लाज्मा कब डोनेट कर सकते हैं। Corona से ठीक हुए पेशेंट्स चौदह दिन बाद प्लाज्मा डोनेट कर सकते हैं। कौन प्लाज्मा डोनेट नहीं कर सकता? ऐसे पेशेंट जिन्हें diabetes, cancer, BP, kidney, liver की प्रॉब्लम है वो प्लाज्मा डोनेट नहीं कर सकते। अब हम जानते हैं वैक्सीनेशन और plasma therapy में क्या अलग है। दोनों ही तरीके से आपकी बॉडीज़ में एंटीबॉडीज़ पैदा होती है, लेकिन तरीका अलग अलग है। वैक्सीन वायरस को आपकी बॉडी में फैलने से रोकता है और वैक्सीन को बनाने में काफ़ी रिसर्च लगती है और काफ़ी समय लगता है, पर प्लाज्मा में ऐसा नहीं है। जो पेशेंट Corona से ठीक हुआ है उसकी बॉडीज़ में एंटीबॉडीज़ पाई जाती है, उसे निकालकर दूसरे की बॉडी में इंजेक्ट करने को ही plasma therapy कहते हैं। जब वैक्सीनेशन नहीं बनी थी तब भारत ही नहीं बल्कि अमेरिका, रशिया, इटली, स्पेन और भी बहुत सारे देशों ने इसका इस्तेमाल किया था और उस समय ये सबसे कारगर तरीका था। सो फ्रेंड्स, कैसा लगा ये वीडियो आपको? अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। And thanks for watching.